दोस्तों गर्ववस्था में अक्सर पेट दर्थ की समस्या महिलाओं को होती है तो कैसे आप इस पेट दर्थ की समस्या को दूर करें? आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ जरूरी टिप बताऊंगी जब भी गर्ववस्था के समय आपके पेट में दर्थ की समस्या होती है तो इसका अर्थ होता है कि आपके पेट में पानी की कमी हो जाती है तो इसके लिए जरूरी है ऐसे तत्व और पोशन का सेवन करें जिससे आपकी बॉड़ी में पानी की कमी भी पूरी हो जाए पेट संबंधी कोई भी रोग को दूर करने के लिए मेथी के दाने काफी उपयोगी होते हैं। अगर आप राद भर आधी कटोई मेथी के दाने को पानी में भीगो कर रख देंगे और सुबा उस पानी को पीएंगे तो आपके पेट दर्ड जैसी समस्या से छुटकारा मिलेगा। दूसरा उपाए तनाव को दूर रखें। गर्ब अवस्था के दौरान आपको ये जरूर ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने आपको तनाव मुक्त रखें। क्योंकि अगर आप टेंशन लेंगी तो इससे आपके होने वाले बच्चे की सेहत पर काफी नेगिटिव असर पड़ता है। तनाव को दूर रखने के लिए अच्छी डाइट लीजिए। अगर आपका खान पान अच्छा होता है तो आपका होने वाला बच्चा हेल्दी होगा। तनाव ज़्यादा करने से पेट में दर्द और एठन जैसी समस्या होती है। इसलिए जितना हो सके तनाव से दूर रहें। तीसरा उच्छार ज़्यादा पानी पीएं। गर्ब अवस्था के दौरान हमारे शरीर में डिहाइड्रेशन की समस्या हो जाती है। डिहाइड्रेशन यानि की हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाना। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप प्रेग्निंट हैं तो पानी का सेवन आप जादा से जादा करें। क्योंकि जितनी हमारी बाडी में पानी की मात्रा अधिक होगी उतना हमारा शरीर सुअस्त रहेगा। कम पानी पीने से आपके पेट में ब्लोटिंग की समस्या आजाती हैं जिसके कारण पेट गैस संबंधी रोग उत्पन होते हैं। इसलिए पानी का सेवन अधिक कीजिए जिससे आपके शरीर में पेट की कोई भी समस्या ना आए। चौथा उपचार फाइबर युक्त आहार आपको ऐसे भोजन का सेवन करना चाहिए जिसमें फाइबर की मात्रा अधिक हो। फाइबर का सेवन करने के लिए आपको हरी सबजियां और फलों का सेवन जादा से जादा करना चाहिए। इससे आपके शरीर में पाचन शक्ती की क्रिया बढ़ जाती है। इसलिए आप जब भी कुछ खा रहे हो, ध्यान रहे, वो फाइबर युक्त भोजन हो। पाचवा उपाए, वयायाम, वयायाम गर्वती महिलाओं के लिए एक अच्छा उपचार है। अगर आपको पेट संबंधी कोई भी बीमारी है तो वयायाम करना आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। सुबह सुबह आप सैर कर सकती हैं या फिर आप योगा कर सकती हैं जिससे आपका होने वाला बच्चा भी स्वस्थ रहेगा गर्वती महिला के लिए वयाम या योगा एक बहुत ही अच्छा उपाय है अगर गर्वती महिलाएं योग या मेडिटेशन करती हैं तो उनका आने वाला बच्चा भी बहुत स्वस्थ होता है दोस्तों अगर आप गर्वती हैं तो इन टिप्स को जरूर ट्राई करें इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें